न्यूट्रीलाइट फाइबर का कोर्स आपको न्यूट्रीलाइट फाइबर के फीचर्स और लाभों के बारे में बताएगा। इस कोर्स के अंत तक आप न्यूट्रीलाइट फाइबर के फीचर्स, लाभ और उपयोग को समझने में सक्षम होंगे। फाइबर आहार के सबसे महत्वपूर्ण घटकों में से एक है। अच्छे पाचन तंत्र को बनाए रखने के लिए ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन आवश्यक है, जिनमें आहार फाइबर की मात्रा अधिकतम हो। जो लोग स्वस्थ रेंज में पहले से ही हैं, उनके लिए गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल स्वास्थ्य और नियमितता के लिए फाइबर सेवन सहायक है। एक औसत भारतीय आहार में लगभग 6 से 8.5 ग्राम कच्चा फाइबर होता है, लेकिन पश्चिमी प्रभाव और शहरीकरण के कारण अत्यधिक परिष्कृत भोजन की खपत में वृद्धि हुई है, जिससे डाइटरी फाइबर का सेवन कम हो गया है। The institute of medicine के अनुसार बच्चों और वयस्कों को प्रत्येक दिन लिए जाने वाले हर 1000 कैलोरी वाले भोजन में 14 ग्राम फाइबर का उपभोग करना चाहिए। न्यूट्रीलाइट फाइबर तीन प्राकृतिक घुलनशील फाइबर का मिश्रण है। प्रतिरोधी मैल्टोडेक्सट्रिन, आंशिक हाइड्रोलाइज्ड ग्वारगम और इन्यूलिन। न्यूट्रीलाइट फाइबर के प्रत्येक सर्विंग में 3.7 ग्राम प्राकृतिक घुलनशील आहार फाइबर होता है। सामान्य गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल स्वास्थ्य और नियमितता के लिए आवश्यक फाइबर प्राप्त करने का एक सुविधाजनक तरीका प्रदान करता है और पानी के साथ आसानी से मिलकर एक स्पष्ट, बेस्वाद और कम चिपचिपापन वाला तरल बनाता है। न्यूट्रीलाइट फाइबर के संभावित यूजर्स के वे सभी लोग हैं जो अपने नियमित आहार में फाइबर को रखना चाहते हैं। आपके लिए सुझाव है कि एक स्कूप या 4.5 ग्राम न्यूट्रीलाइट फाइबर 250 से 350 मिलीलीटर पानी या रस में लें। काफी मात्रा में तरल पदार्थ के साथ इस प्रोडक्ट का सेवन करें। इस प्रोडक्ट को पर्याप्त तरल के बिना लेना श्वास नली में अवरोध होने का कारण बन सकता है। ये पूरक आहार को लेते समय अच्छी तरह से हाइड्रेटेड होना महत्वपूर्ण है और ये भोजन के साथ इसका उपभोग करना आदर्श स्थिति है। वयस्क और 12 वर्ष या उससे अधिक के बच्चे एक दिन में एक से दो स्कूप ले सकते हैं। 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं या बच्चों को दूध पिलाने वाली माताओं या चिकित्सकीय देखरेख में रहने वाले किसी भी व्यक्ति को इस प्रोडक्ट का उपयोग करने से पहले चिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए। आइए अब तक सीखी गई अवधारणाओं की अपनी समझ की जांच करती हैं। बहुत बढ़िया, ये सही है।
इसके साथ ही हम इस कोर्स के अंत तक पहुँच गए हैं। इस कोर्स में आपने ये जाना कि अच्छे पाचन तंत्र को बनाए रखने के लिए अधिक डाइटरी फाइबर वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करना आवश्यक है। न्यूट्रीलाइट फाइबर तीन घुलनशील डाइटरी फाइबर्स का मिश्रण है, जो सामान्य गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल स्वास्थ्य और नियमितता बनाए रखने में सहायक है। वयस्क और 12 वर्ष और उससे अधिक के बच्चे प्रतिदिन न्यूट्रीलाइट फाइबर के एक से दो स्कूप्स ले सकती हैं। द इंस्टीट्यूट ऑफ़ मेडिसिन के अनुसार बच्चों और वयस्कों को प्रत्येक दिन लिए जाने वाले हर 1000 कैलोरी वाले भोजन में 14 ग्राम फाइबर का उपभोग करना चाहिए। बधाई, आपने सफलतापूर्वक न्यूट्रीलाइट फाइबर के कोर्स को पूरा कर लिया है। हम आपके एमवे कारोबार में आपकी शानदार सफलता की कामना करते हैं।